अब आद यहां पर कुछ भी नहीं होने पाएगा और यहां तक गोबन्स के मामले की बात है कि वो बत्री पे कोई को काटने का प्रयास करेगा और उनकी को मारने का प्रयास करेगा तो यहां तो गोबन निवान अधियम पहले से लागू है वो केवल बयान देते हैं कि जानवरों का खुले में सारजनी ग्रूप से सेक्रिफाइज सुनकर नहीं होना चाहिए और गुर्बानी नहीं होनी चाहिए योगी जी खाम अका महत तनाव पैदा कर रहे हैं मुझे लगता है कि योगी महराज को चाहिए कि जिस तरह से सारे देश में सेक्रियूरिजम के तहत हमारे देश की जो सम्विधान के दाएरे में अपने धार्मिक अधिकारों को निभाने का जो हख दिया गया है सुप्रीम कोट के जरीए और सम्विधान के जरीए उनको मुसल्मानों को निभाने दिया जाए जर्ण मौने हैं नमर वन शो ताल ठोके में आप सभी का स्वागत है आपके साथ मैं हूँ अमन चोपड़ा भैस की शुरुआत करने से पहले आपको बता दें आ ताल ठोके में शाम पांच बजे बैस इस मुद्दे पर कि क्या मजभब के नाम पर कानून की कुरवानी कबूल है एक घंटे बाद शाम शे बजे ताल ठोक के स्पेशल एडिशेन में पूछेंगे कि क्या यूएन से मदद मांगकर शर्शीत अरूर ने देश का मज़ाक उड़ाया क्या है यूभी के अलग अलग जिलों के अधिकारियों को वीडियो कान्फरेंसिंग के जरिये संबोधित करते हुए योगी आदिते नातने निर्देश दिये कि बक्रीत के मौके पर गोवंश की कुरवानी को रोका जाए इतना ही नहीं यहां पर भी जानवर खुले में ना काटे जाएं ये कहा गया कि पब्लिक स्लोटरिंग ना हो और ना ही कहीं मास्क के टुकडे या खून को नालियों में बहाया जाए ये आदेश जारी किया गया कि बही हाईजीन का धियान रखा जाए स्वच्चता का धियान रखा जाए और पब्लिक में स्लोटरिंग ना हो बक्रीत के मौके पर लेकिन योगी के इस फैसले पर सियासी लड़ाई शुरू हो चुकी है असदूदी नोवैसी और माजिद मेमन जैसे निता कहरें कि योगी धार में एक धूबी करण कर रहे हैं दूसरी तरफ यूपे सरकार की दली है कि जो निड़ेश जारी किये गए हैं वो तो पहले सही है उसे बस सक्ती से लागू किया जाएगा आखिर जो चीज कानून में है उसे लागू करने पर सवाल क्यों उठाए जा रहे हैं सवाल ये भी कि आखिर हर मौके पर योगी सरकार मुसल्मानों पर कानून क्यों ठोपरी है उनी के लिए उसी पक्ष के लिए बार बार विशेश नियम काईदे कानून क्यों याद दिलाए जा रहे हैं कोई और नियत तो नहीं ये भी सवाल है कभी राजगान तो कभी बूचर खाने के नाम पर और अब बक्रीद के बाहने कई मुसल्मानों को निशाना तो नहीं बनाया जा रहा है ये भी बहुत अहीं सवाल है ताल ठोक के इसी मुद्दे पर बड़े सवाल क्या रहने वाले एक बर जल्दी से निजद क्या कुर्बानी पर कानून सामपरदा एक सियासत है क्या मजभग के नाम पर कानून की कुर्बानी कबूल है जोगी राज में पक्रीद बहाना क्या मुसल्मान है असल निशाना हर मौके पर सिर्फ मुसल्मानों के लिए नियम कानून और सवाल दो ये भी कि इको फ्रेंडली त्योहार सिर्फ हिंदूओं की जिम्मेदारी है क्या चच्चा की शुरात मेरे साथ बीजेपी के प्रवक्ता संबित पात्रा मेरे साथ है संबित आपका स्वागत मेरे साथ शहजाद पुनावाला जो की पॉलिटिक एनलिस्ट है शहजाद आपका स्वागत मेरे साथ तैसीन पुनावाला यूथ वर कॉंग्रेस के फाउंडर है तैसीन आपका स्वागत मिरसाथ मौलाना असाद खान फिलाही सहाब है अस्लामिक सकॉलर है फिलाही सहाब आपका भी स्वागत मिरसाथ ALL IN, M.I.M. से वकार सहाब जुरेंगे और समाजवाधी पार्टी से जूही सिंग भी मिरसाथ जुरेंगी आदेश है, संबित. इसमें बुराई क्या है? जहां तक खुले में कुर्बानी नहीं देने की बात है, 17 फरवरी 2017, 23 अगस्ट 2012, दोनों ही समय सुप्रीम कोट ने इस विशह पे कहा है, उन्होंने कहा है कि सवच्चता का ध्यान रखना चाहिए. इनजीटी ने 12 में 2015 को इस विशह में कहा है, तो क्या हमें सुप्रीम कोटर इनजीटी का पालन नहीं करना चाहिए? परियावरन क्या महत्तवपून नहीं है, नदी में जाके खून मिले और उसके कारण प्रदूशन बढ़े? ठीक है, यह प्रदूशन होगी है. हुए क्यों कि कुर्बानी महद मुसल्मान नहीं डैते हैं हर धर्म के लोग देते हैं लेकिन कभी जब उनके जब अलग अलग धर्मों के कुर्बानी देने की बारी आती त différentes ग्राइड्लैन्स ईश्य नहीं होते और मिंहां के इस तरह के बै continuay in बहराल उस मुद्दे को छोड़ते हम आते इस मुद्दे के ओपर सम्वित भाई ने कहा कि गाये की कुर्बानी ने देनी चाहिए उनको मैं बता दो कि इसलाम में लिखा गया कुरान शरीफ के अंदर कि आप चोरी की कुर्बानी करी ने सकते तो जिस मुल्क का कानून है कि करते हैं इसकी कुर्बानी तो आप मुद्दे पर रहिजिए आपको इसने कोई विकास नहीं किया है आपको सिर्फ मुद्दा भटकाना है और आपको मुसल्मानों का जो तेहारें से खराब करना है इसलिए इस तरह की वियान बाजी आप करते हो स्वच भारत अभ्यान के अ रहे हैं जान बूच कर नियम थोपे जा रहे हैं इससे त्योहार खराब हो जाएगा गंद ना करने से खुनों की ना खुन की नालियां ना बहाने से मास्के तोतले दूर ना पहकने से इनका त्योहार खराब हो जाएगा तैसीन के रहे हैं ऐसा है अमन भाई पहले तो प्रोग्राम के किसी भी पार्ट में तैसीन साम वैसे तो अपने को अथीश्ट बता चुके हैं वो कुरान श्रीफ की आयत बता दें जहां लिखा है कि गाएं को जबा नहीं करा जा सकता गाएं हराम हैं कभी इस पूरे प्रोग्राम में बता दें इतनी देर में वो आयत ढूंड लें पहली चीज़ दूसरी चीज़ इसलाम में अगर आप योगी जी की बात करें ये जो कानून ये जो हम लोगों को समझाये जा रहे हैं सहब ये इसलामी कानूनी हैं जानवर के ट्रेवलिंग में प्राबलम नहीं होनी चाहिए जानवर बीमार नहीं होना चाहिए साफ सुतराई से उसकी कुर्बानी होनी चाहिए खून आदी टुकडे सड़क पर महले में नहीं होने चाहिए अरे ये सब इसलामी हैं योगी जी कोई गलत बात नहीं कर रहे हैं योगी जी कोई हराम कायम नहीं रहता है और वो बतौर इसलाम सब्सक्राइब ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है टॉक्लर रिजवान एक मिनिट का समय था आपने यही बात मैं भी कह रहा था कि यह तो भई पहले से है और कई मुस्लिम और्गनाइजेशन आज भी मुस्लिम और्गनाइजेशन भी कह रही है हर मुस्लिम समझदार मुस्लिमें समझता है वोही ओर्डर्स को वोही चीजों को वस याद दिला जा रहा है कि यह चीजों का ध्यान रखा जाए यह कम्यूनल कैसे हो गया जूही सिंग या स्थर जो चिंडित किये जाएं वहीं कुर्बानी हो, साथ ही ये भी बात थी कि गायों पर अल्रेडी प्रतिबंद है, चाहे वो गो तसकरी हो, चाहे वो गोवध हो उत्रप्रदेश में, तो इसमें अगर एक सरकार दुबारा कौनून को दुबारा रियेटरेट कर रही है और एंफेसिस कर रही है, तो ये कम्यूनल नहीं है, और अल्रेडी जो है, बहुत सारी मुस्लिम ओगनाइजेशन, कई ओगनाइजेशन तो ऐसी भी है, जो कह रही है कि इस बार हम बली भी नहीं करेंगे, क्योंकि हम केरल की मदद करना चाहते हैं, तो इन सेंटिमेंट्स को हम एप्रिशियेट करते हैं, और जो कह रहा है कम्यूनल वो बहतर बताएगा, क्योंकि उत्तरप्रदेश के लोग समझदार हैं, जो कानून इतने वरशों से चला आ रहा है, उसमें कोई सियासत ना हम करना चाहते हैं, ना किसी के तिवहर पे सियासत करना चाहते हैं, हाँ, अपनी उम्मीद है कि इसी तरह के कानून हम पर भी लागू होंगे, जब हम अपनी मूर्तिवी सर्जन करने जाएं, जो सुप्रीम कोट का आदेश है, या अन्ने जो हिंदू तियाफार होते हैं, तो मुझे लगता है कि गरूर जो भाई चाहते हैं, आपने शुरुआत बह इक लिए मैम कि हिंदूओं पर भी लागू कर दीजे न भई, आप यही समझा रही हैं, आप एक बक्ष को टागेट कर रहें, हिंदूओं पर लागू कर दीजे, मैम हिंदूओं पर कितना लागू है अगर यह मैं गिनाने पर आगये जल्ली कट्टू पर पाबंदी लगा किसी इंदु मुष्म मचाया मिं इसले हम इंदु मुसिलिम म्त याद दिलाइए ठीक है नाले में खून ना जाये नदी में ना जाये अब आपको मैं एक बार बताता हूँ जब इस तरह का आदेश दिया जाता है और पूरी दुनिया में जहां कहीं भी कुर्बानी होती है हाईजीन का ख्याल रखा जा सके देखे सरकार की जिम्मेदारी सिर्फ आदेश देना नहीं होता है सुविधाएं भी उपलब्त कराना होता है अगर आपने कोई आदेश दिया है तो उसका आल्टरनेटिव दिया है जब कहा गया कि खुले में सौच ना किया जाए तो उसके बदले में हमने सौचाले बनाए है की नहीं बनाए सरकार ने आज इतने लाग सौचाले पूरे अंदुस्तान में मौझूद है जितने भी बनाए गए वो क्यों बनाए गए गए लोग खुले में सौच ना करें ठीक उसी तरीके से जब यह बात के जा रही है कि आप खुले में कुर्बानी ना करें खुन और ये नालियों में ना जाए इस तरह की और गंदगी ना पहले तो उसके लिए आपको प्रॉपर अरेंजमेंट देना पड़ेगा तब आप अगर सुविदा उपलब्त कराते हैं तब आपके आदेश का पालन भी होगा अब अभी जो सम्भी तीन बाते कहीं कि पहले भी आल्रेडी थी इन में से दो चीज़े तो वाकरी सही है इसमें प्रॉपर अब तो यह भी का जा रहा है भी दिवाली भी डिजिटल हो चुकी है और मेस्थ पर मैफ स्ब्रॉपर आपके ठेज देश कर कर रहा है एक जूँब कर एक दिवाली की बात करें कि इन्ससाइज कर यह भी तो अर्गां तो इसकी arrangement करिए फिर आप लोग और इनकी जिम्मेदारी से वितनी कि टीवी डिबेट में अगर ऐसा आदेश पिछले साल भी था तो आपने सरकार से क्या पहल कि आप एड़ो किसी करने तीन तलाग पर तो पहुंच जाते हो पर इस मुद्धे पर करने नहीं कि हमको चिन्नित को कर सके तो वह सेकुलर योगी नहीं है वह सांपरदाइक योगी है दूसरी बात कानून व्यवस्था को लेकर जब दुर्गा पूजा पे बैन लगता है तब तो यह लोग बहुत अच्छा हुआ बंगाल में कर दिया गया यहां पर भी कानून व्यवस्था का हवाला दिय दूसरी तरफ यह हो रहा है अगर बीच में दंगे हो जाए तो किसकी जिम्मेदारी है अब मैं आपको बताता हूँ एजिप्ट में खुले में गौकशी करना या किसी भी जानवर की का बलिदान देना यह पूरी तरह से प्रतिबंदित है क्या एजिप्ट सांपरदाइक है मुसल्मानों के खिलाफ है क्या अरे आप बीच में मत बोलो अबुदाभी में पैनल्टी लगती है अबुदाभी मुसल्मान मुल्क है यह मुसल्मान तंजीमों ने भी यह आदेश दिया हूब हूँ वही आदेश योगी सरकार ने दिया है इन दोनों आदेशों में क्या फ बखर सब योगी का जो आदेश है जो पहले से था उस नियमों को याद दिलाए जा रहा है यह क्या संप्रदाइक आदेश है या मानते हैं कि हाँ ऐसा होना चाहिए मतलब साथ सुत्रे सब्सक्राइध तरीके से हाइजीनिक तरीके से हाईजीन को मेंटेन करते हुए बाकरीत कों सब सबसे सब्सक्राइब कर दू इसे कीं ऊपोज़ा नही ने करता है क्या फ्रभ आएक में अध्यर इसवासाग्ट कर्दो भाट को पर नहीं हो सकती है जो फीमेल जानवर होते हैं जो मादा जानवर होते उन पहाई प्रशास्थराची तो भाता हो बिल्कुल भी नहीं होती है कि लोग हैं वो कुछ अलग तरह के लोग हैं न जाने क्यों अच्छे लोगों से मश्वरा नहीं ले रहे हैं इसलिए हर वार इनके जो जो इनके फर्मान हैं वो गलत सावित हो जाते हैं अभी मैंने बैठते-बैठते सुना एक साफ उण लेत हैं अब उदाभी की बात तो जहां अब सीवर का पानी भी नल में नहीं आता है महां सडकों पर कूडा भी नहीं दिखता है महां कुत्ते भी सडकों पर लेटरीन करते नहीं दिखते हैं और आपको अमेरिका चीज आपने बहुत अच्छी चीज कई कि भई खुले में कुर्बानी नहीं दी जाती मेरा आपसे सवाल है सर गाजियाबाद में कल ही पांच लोगों को गोकशी के मामले में गिरफतार किया गया क्या सईद आसिम वकार आप ये गैरंटी दे सकते हैं कि बिना किसी आदेश के खुले में कुर्बानी नहीं होगी कर रहा हूं आपसे हिंदुस्तान में हिंदुस्तान में चोरी मना है हिंदुस्तान में बलातकार मना है हिंदुस्तान में कतल मना है लेकिन लोग करते हैं उसके लिए कानून है करते हैं सर अभी आपने का कोई नहीं करते हैं बलातकार भी हो रहे हैं अभी आपने का कोई नह पपरिटे हुए आप अजीब किस्ट के आदमी है है आप लोग असल में आप जूट पकड़ा गया ना अब आप ने 30 से किन पहले कहां कि नहीं होती है आप ते हिखलीजे होती है नहीं होती है होती है नहीं होती है नालियों में खून बैराता है कि धाका की नद्यों में खून बैराता है तो तो बागलादेश की बात चोड़ दिए करनाटक में जहां पर M.I.M. सरकार में है जेडियेस के साथ उनका गड़ बंदन है वहां पर शिवाना पार्टिल एक मंत्री के सामने एक मौलाना ये नहीं क में खाक कि मैं तो गाए काटूंगा M.I.M. ने उस सरकार से अपना इस्तीफा लिया या उस मंत्री का इस्तीफा करवाया है मैं जवाब देता हूँ ये सर इको फ्रेंडली की बात हो रही है, संबित बहुत देर्सका आत्खड़ा करा हुआ, संबित, उसके बाद डॉक्टर जवान इमत आप बोलिएगा, संबित. देखिया, आप सबने कहा कि कोई खुले में कुर्बानी नहीं देता है, और कोई भी गोवन्स की तरब आँख उठा के भी नहीं देखता है, तो स्वभाविक है, ये तो बढ़ाई की पात्र हैं आप लोग, फिर अगर कोई सर्कुलर आया है, रियाटरेशनल सर्कुलर हुआ ह जो सर्कुलर पहले से था, जो कानून पहले से था, तो मुख्यमंत्री का ये दाइद तो है, कि जब वो अधिकारियों से बात करे, तो अधिकारियों को तागीद करे, कि ये देश का कानून है, इसका पालन होना चाहिए, तो आप लोग परिशान क्यों है, और याद रहे, ये सर्कुलर कोई सर्कुलर मतलब आप लोगों को सर्कुलर नहीं दिया गया है इंडिवीजुली ये अधिकारियों के साथ कल वीडियो कॉन्फरेंसिंग करते हुए मुख्यमंत्री योगी आधित्यनाथ जी ने हिदायत दी है कि चारो तरफ ये सब पालन हो जो कानून है दो तो 2012 में भी और 2017 में भी सुप्रीम कोट ने इस पर टिपणी की और एक बात ने बता दूं यहां हमारी बेहन जुही जी बैटी है जुही जी ने कहा मुर्तिवी सर्जन पर भी बोलना चाहिए मैं कहूंगा कि मन की बात की वो बात प्रधानमंत्री की निकालिए प्रधानमं प्रधानमंत्री ने अच्छी बात की सुप्रीम कोट ने भी अच्छी बात की इस तो अगरी कर रही हूं अच्छी बात की इस पर भी करिये आप ही तो हिंदु मुस्लिम कर रही थी शुरूआत में नहीं मैंने का देखे आप हिंदु मुस्लिम सोच रहे एड्मिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम्स मुस्थी सर्जन में पिछले दो साल से हो रही थी तीन साल से तो मैंने का उस पर भी ऐसे हिदायत दे मुख्य मंत्री एक रेफरेंस था अब आप इसको अगर हिंदी मुस्लि पूछा में जवाब देजिए और मुझे दद सकेंद्रा दीजिए मैं फलाही साहब को उनका उत्तर देजू ठीक एक में डॉक्तर रिज्वान संबेट एक मिन आपको मुक्ता दूंगा है मैं क्यूंकि यह बहुत महत्तोपूर नहीं पढ़िये जो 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 हिदायत दी गई है आप पूरे हिदायत और आप सब्सक्राइब कि वहां अल्टर्नेटिव एक सेकेंड बिकॉस एड्मिनिस्ट्रेटिव इंपोर्टन्स है लोगों को फाइदा होगा यह खबर जानी चाहिए अल्टर्नेटिव हर जिले में जो हमारे अड्मिनिस्ट्रेटर से उनको हिदाय जो अपने घर के आंगन में पॉसिबल नहीं है वह वहां भी कर सकते हैं यह सारे अल्टर्नेटिव एको फ्रेंडली तो हो सकती है सर या नहीं हो सकती या कोई बात करेगा इको फ्रेंडली तो संप्रदाई को जाएगी तो संप्रदाई बात कर रहा है डॉक्टर लिजवान आमन भाई मैं आपको बिल्कुल प्रैक्टिकल बात बताऊं अपने चालिस साल के अनुभव की मेरट की मेरी पैदाईश है और मेरट से 20 किलोमेटर दूर सरदने में हम सबसे पहले कुर्बानी किया करते थे उसके अलावा मैं कम से कम 20 देशों में 20 शहरों में हिंदुस्तान में रहा हूंगा और सदन हर शहर में हर शहर में कॉमन पॉइंट्स होते हैं कुर्बानी करने के लिए लखनों में कम से कम 30 जगा 30 जिरो 30 जगा ऐसी हैं लखनों में जहां मुसल्मान आदमी जाके कुर्बा नहीं कर सकता है लेकिन थोड़ा सा पे लेना पड़ेगा रिक्षा करनी पड़ेगी गाड़ी में बकरा रखना पड़ेगा जाना पड़ेगा इतना आपको करना पड़ेगा और अगर आप नहीं जा सकते आप घर के आंगन में घड़ा खोद लीजे नमक रखके आपना जो भी पीसेस हैं, उनको वहीं दफन कर दीजे, पिछवाडे कर दीजे, अगर आप चाहें, तो आप कर सकते हैं, बहाना बना के लड़ना हैं, तो अलग बात. हम अपनी जगह की बात कर रहते हैं, अपनी जगह की बात कर दो अपनी जगह की बात कर दा है. नएझ होगा तो सब्सक्वाडलाएं. पर भ्रकरन को पर हैंगे तो पर देना हो जहांना है और नहीं हो तो सरकार की जिम्मेदारी इसे परते हैं गरे दो कहते हैं इसे में संप्रदाइक नहीं बनाना चाहता है अब सब्सक्राइब कर रहा हो सुनिये तुसे तरकुला देवी की गोरकपूर में मंदिर है, वहाँ पर नवरातरी में जानुवर की बली चलाई जाती, उनकी कुर्बानी दी जाती, आप मुझे एक सर्कूलर योगी जी का दिखा दीजे, गोरकपूर को लेका एक सर्कूलर, सिर्फ एक, मैं अज एक सर्कूलर के भाई, इस 40-40 गिनते, मैं नास्तिक हूँ, लेकिन सूरे माइदा पढ़ लीजे, सूरे माइदा कुरान में चूरी के बारे में क्या कहता, अगर कहा का कानून है, देश का निजाम है कि आप गाई के हत्या करी ने सकते, तो आप कैसे उसकी कुर्बान ही करोगे, तो इन लीगल है, और गाई की हत्या होती है, वो तो भाजबा के राज़ अरुनाचल प्रदेश, वो तो भाजबा करा जो गो आए, वहां के मुक्वे मंद्री कहते हैं, भीफ ए, इंपोर्ट करेंगे, उन्दों आपकर आपको पता है, अमन, आनिमल वेलफेर बोर्ड ओफ इंडिया का धर्म पत इसका भी धर्म आप पता कर लो, अमन जी, शायद हिंदू कानून है, और फिर पीटा, जो पीपल्स और एथिकल ट्रीट्म आप अनिमल्स है, ये भी बोडी बोलती है कि चाहे कोई भी धर्म का हो, अब इनके कानून नियम जो देश में बने है, जो सेकुलर कानून नियम है उसको लागू कराने का काम योगी कर रहे हैं, तो इसमें को प्रॉब्लम है, मैं आपको एक और चीज़ बता रहा हूँ, क्योंकि हिंदू लोगों के त्योहार में, कोई सड़क पे आनी रहा हो, मंदिर पे बली हो रही है, और अगर मंदिर बली, बंदर के भार अगर होती, तो उन पे भी कानून लागू होता, मैं आपसे कह रहा हूँ, कि ये देखे, ये वारा नसी में भी designated spot है, ये हमारे रिजवान भाई को target करने के लिए बात कह रहे थे, यहाँ पर नॉइडा का लोग पूछ रहे थे, जो शौच नहीं जाएंगे, अगर शौच आले नहीं हो कम्यूनल आईए, ये सर्कुलर कम्यूनल आपको अश्चेरे का विशय है, देखे बड़ा, मैं आपको बताता हूँ, ये सर्कुलर की बात कर रहे हैं, आप सुप्रीम कोट का और बहुत सारे मैं तो कहूंगा, जितने भी हाई कोट है, सब हाई कोट के order का, किसी ना किसी वर नहीं हो सकती है, गंदगी नहीं फैलाई जा सकती है, दिवाली और होली पे इको फ्रेंडलिनेस के नाम पर यही लोग, यही लोग जो आज हमारे साथ सेक्लरिस्म की डिवेट कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा लिखते हैं, बीना फठाके के दिवाली हो, बीना पानी के होली म बना दी जाए, जली कुट्टू नहीं होनी चाहिए, मूर्ती पूजन नहीं करो आप, विसरजन भी मत करो आप, कुछ भी मत करो आप, मगर यहां पर तो कोई मना नहीं कर रहा है, बिल्कुल धर्म में है, कुर्बानी होनी चाहिए, हम उसका सम्मान भी करते हैं, मगर जो का सब्सक्राइब करें दिवाली पर पठाके तक बैन कर दिये गए से नोटु क्रैकर्स भोली में पानी बरबादी होती है उसको लेकर बंगाल में तो दुर्गा मूर्ती विसर्जन से लेकर सब कुछ हुआ पर्यावरन को लेकर जिम्मेदारी सिर्फ एक पक्ष की है क्या आप लोगों की कोई जिम्मेदारी नहीं है मैं यही बात कहना चाहरा था कि यह जो सरकुलेशन आया सरकार की तरफ से इसके अंदर ना तो यह अपील भी नहीं गई गई कि मुसल्मानों को चाहिए कि कुर्बानी ना करें इन्हों दो उसके परक्रिया बताए कि कैसे करने चाहिए उसमें भी अब गदर दो रहा है आपि जगा दीजिए नहीं देंगे तो उसके पर खातेंगे फलाहिसा आप बोलिए फलाहिसा बोलिए कर रहे हैं वो बिचारा कर रहे ही स्वागत वो कर रहे हैं अरे वाई हम काफ खाक करते हैं। परहने में हुआता। एक मिठ तैसी, तैसी सुनिए, बहुत PIL दाखिल करते हैं ना, हर दूसरे दिन PIL, एक दाखिल कर दीजे, कि बकरी पर, इको फ्रेंडली बकरी क्यों नहीं मनाई जाती, कर दीजे दाखिल, हुई थी, है चुनोती, हुई थी, यह RSS वालों ने किया था, और Supreme Court ने बाहर तेख मुझे आपि लाभिज़ का दे बाइगा मांता हु कॉरबानी हुने चेए, में मांता हु कॉरबानी हुनेचे, छी है है, ख़ला इसाब होगिया उनके इसाब अजाए, जूब पर ना नहीं करें एक पर नहीं को ने करी दिया रहे हैं जुझे एक चीज्ज बताईए सरथ अमन जी यह चीजह तो Muslim scholars आपके पक्ष से भी आती हैं कि भई कुर्बानी देने की जरूरत ही क्या है यह भी कहा जाता है हम लोग वो नहीं कह रहे हैं सरकार वो नहीं कह रही है, योगी सरकार वो नहीं कह रही है, बलकि यहां तक कह दिया जाता है कि कुर्बानी देने की क्या जरूरत है, आजकल तो दिवाली भी डिजिटल होगी है, सर हम वाटसेप कर देते हैं, पठाके फूर जाते हैं मेसेज में, ये चीजे हो सकती है न, ज शायस पूरा पैनल एगरी करेगा शिवाय मिस्टर तैसीन के और शायद हमारे वकार भाई के कि मुसल्मान कहे कि ये सर्कुलर आया है हम हिंदुस्तान के जिम्मेदार नागरिक हैं हम इस पे अमल करेंगे जितना भी मुम्किन हो सकता है हम करके दिखाएंगे एक दिन बात पे ये बेवकूफी के आर्गूमेंट करने की जरूरत क्या है अरे लॉलीपॉप खाने वाले डंबल मारने वाले अंकल ये तो दुनीजिए है कि आप मुझे तरकों पर बात कि आपको तरकों की अच्छा है मैंने कुरान पड़ाने मैंने कोई परस्नल बात ही नहीं की तो लॉलीपॉप जो खारे मुंको मैं बात कुड़ाओगा और बात यही है आप मुझे नोटिस दिखा दीजिए खतब हो गया अब करेंगे नहीं पर बात यहीं आपके उमर में बात प्रेशर बढ़ जाता है हैफ कॉंप्लान तो पीता हूँ लीगल चीज़ तो पीता हूँ अब कर लेंगे तो यह हो जागा कि योगी सरकार का सुआगत हो गया सर संबित भाई मैं गुजारिश करता हूँ कि हमारे हिंदुस्तान में कोई सी नदी ऐसी नहीं जिसमें आदमी का मलमूत्र नहीं गिरता है गंगा भी है, यमना भी है कौन सी नदी ऐसी है, गोमती भी है पूरे शहरों के सीवर और जाके महां मिल ला है और उसके बाद वहां पानी पिलवा रहे हैं आप अगर आपको स्वच्टा पर बात करना है तो नीचे से शुरुवात कीजिए मैं आपके साथ खणा हूँ कंदे से कंधा मिला के आपके साथ चलूँगा जाइए सत्तरा सो क्रोड उपय का रिवर फ्रेंड लगनों हो बना बक्रीट पे कंदे से कंधा मिला लीजी नशी ला गिर ला है जिसको मौडरनाईज के नाम पर बंद किया गिया कि बनाया जाएगा और उसके लिए सेदासिम लकार ये सारी चीज़े आप कहरें ठीक है आप आज अपील कीजिए अपने मुसले भायों से आपके आवास को सुना जाता है आपका कद है ने सर अपील कीजिए कि आप मुसलेवां भायों इको फ्रेंडली भाक्रीड बंद पड़ावा है फिर भी जानवर कट रहे हैं कहां कट रहे हैं आपको पता है आप घर से शुगरात कीजिए कहिए कि नहीं बेज़वान जानवर को काटने की जरूरत नहीं है करा आप बखार सब ही और करा रहे हैं बेज़वान जानवरों को काटने की जरूरत नहीं है डिजिटल बकरीड बनाएए कहिए आप फिर वादे के साथ नहीं कर रहा हुआ हॉँ पूरी दुनिया में पूरी दुनिया में मैं पूरी जिम्मेदारी से यह बाद कह रहा हूं कि गाए की कुर्वानी बखरीद में नहीं हो सकती है सुनिये अब इसको यहां पर गाए से जोड़के क्या दुरूत है अब बाद के लिए बार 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 इसको अब इसको बनाएं नहीं पर गाए को फ्रेंडली बखरीद बनाने में क्या दिक्कत है एक कानून बनाई है अमन जी देखिए वो रिपीट रहे है अब आपके बात की आप गुजारिश कर रहे हैं कि वकार साब बोले वो वकार साब नहीं बोलेंगे पर इर्फान खान जैसे उधारवादी मुसल्मान ने पिछले साल कहा था हमको कहा जाता है अमन जी मुझे दस सेकंड डे दीजी ना आने पर पठाके मत फोड़िये मुझे तो बोली में पानी मत पेखिए जली कट्टू बैने दई हांडी मत फोड़िये जन्मास्टमी में सब कुछ करिए चीक है मैं भी बात रखते हैं इर्फान खान जैसे उधार जीत में और कुरान ने लिखा गया है कि पडोसी को अगर तकलीफ पहुंचे तो धर्म किस काम का नहीं है आपके पडोसी जो गैर मुस्लिम है जिनके लिए ये गलत है देखना सडकों पे होते हुए उनके उनकी भावनाओं का कदर नहीं कर सकते अगर आपके घर में शौच जा रहे हैं लोग मजबूर है बार करने के लिए बार करने के लिए बार करने लोग आपको मैं अच्छा घर के अंदर नहीं बख्रा काटा जा सकता आप अब आप बार की बात करने के लिए इस डिबेट को पर बात किस तरह करनी चाहिए आप ने उस डिबेट को अब फ्रेट्ली में लाके बना के से नोटु कुर्वानी कर देए जैसा एको फ्रेंली की बात ह सब्सक्राइब करें योगी सरकार जी के सर्कुलेशन पार के उन्हों ने जो सर्कुलेशन दिया है कि अमन भाई मुझे यहां आना है इस डिबेट को गलग नहां पे नहीं लिया जाए दोनों ही होता है आप देख लेजिए दिवाली में नहीं होनी चाहिए यह ग्रामर की क्ल एक बात यहां बैठे जितने भी मेरे पैनलिस भाई बेहन हैं और देश के हजारों जनता जो सुन रही है देखिए हम यहां यह डिवेट नहीं करें कि कुर्बानी होनी चाहिए यह नहीं होनी चाहिए हमें से कोई बिल्कुल सही कई सब्सक्राइब कोई सवाल नहीं उठता सब्सक्राइब करना चाहिए मगर सरकार के तरफ से सरकार के तरफ से बार-बार हमें इसको क्लारिफाइब करना चाहिए संबेट मैं वह तो कर रहा हूं डिवेट भी नहीं कर सकते इस पर इंदो धन पर कुछ भी हो जाए वहां डिवेट भी नहीं कर सकते जरूर करिए मगर मुझे बिल्कुल बिल्कुल मुझे बोलने दीजिए अभी अमन भाई रुख जाहिए नहीं आप उतर देजिए नहीं दीदेदी नहीं कर रहा है किसी और ओप कर रहे है या किसी और अमन जी मुझे बोलने दिया जाए आपको क्लियर कर दूँ संबेट हम लोगे कहते हैं ने दिवाली पर से नोटू क्रेकर्स वर्चुल दिवाली मैसे जाते हैं पठाके फट रहे होते हैं हो गया ना से रैसे तो फिर वर्चुल वक्रीट क्यों नहीं अमन जी गलती यह हो रही है कि हम आपका डिबेट का टॉपिक योगी आदित्तिनाथ जी का सर्कुलर है और अगर हम यहां पर डिबेट में बीच में कोई ओन करके बैठेगा तो उसको लगेगा सर्कुलर में कहा गया है कि कुर्बानी नहीं करो माहोल बिगड़ेगा यहां प आपके तरफ से कहा गया तो क्या हो गया यह मलमुत्र भी जाके गंगा में मिल जाती है तो खून मिल जाएगा तो क्या हो जाएगा अरे मलमुत्र ना मिले इसलिए मोधी सरकार ने अभियान चालू किया है ओपन डिफिकेशन समाप तो हो इसके लिए स्वचता अभियान और किस प्रकार सोचाले बना जा रही वो भी आपने देखा है एक सरकलर जारी किया गया कि खून भी नदी में ना मिले तो इसमें एक कॉंपिशन की हो रहा है कि तुम मलमुत्र मिलाओ और मैं फून मिलाता हूं और नदी को और गंदा करते हैं मुझे 10 सकंड बोलने दीजिए उसके बाद आप बोलिएगा दूसरी बात अमन भाई एक बड़ी बात में कहना चाहूंगा आप रूल के तरह मतलिए क्या गंगा साफ हो गई कंप्लीट कर लो उसके पूंच लिएगा साफ हो गई आप उसे बकरा डूबाएंगे कर लेके आप उसमें खूंड उबाएंगे उसका मतलब है ने आप सुन लीजिए अमन भाई अफवादों को अफवादों को नौर्म की तरह नहीं लेना चाहिए किसी एक जगा कुछ गल्ती होती है तो हम भी खूं को लेके गंगा में मिलाएंगे यह गलत बात है याद है कुछ तीन-चार मौलाना उने बेचारी बकरी के साथ क्या किया था याद है न करें है प्रणीय खिलंन की तो नौरा चैश्टे तो थाहिए ऐस कषो प्रतान के वह जिरें हो पर आपकी लेंगे करों को गेरिंग इस वचलते हैं आप इतनी अच्छी बात है when वाके मच अप्रेटेटेटेटेटेटेट्र जी तो जा रहे हो गई अप्रेटेटेटेटेटेटेटेटेटेट। इस मामले में अखिलेश का साथ अखिलेश का यह साथ है मैं अमन जी मुझे प्रेश के समझ में नहीं आया लेकिन मैंने पहले ही का कि कोई भी आदेश अधिक दिया जाता है प्लीज दोंट सब्सक्राइब और यह जांच करां नहीं तो कल को अब एक सुप्रीम कोट ने नोटिस दिया इस पर भी नोटिस आजाएगी गोटा लेकी जो मैं बात कह रहे है उस पर रहूंगी सर्कुलर अगर जाली आप इस तरह का सार्कुलर जारी करें तो मुसल्मानों में चर्चा होने से क्या आप पता जाएगी जो आपको तेन सेकिर्ट जेना डॉक्त रिजवान प्लीस तेन सेकिंद में कम्टीट किजएगा प्लीस दॉक्त रिजवान जल्दी से डॉक्त रिजवान जी देखिये साहब हम मुसलिम हैं अगर हमारे महले में सड़क में कोई सुवर काटने लगे तो हमको कैसा लगेगा हम यही समझ लें कि हिंदू को भी उतनी ही तकलीफ हो रही है तो समस्या का समधार निकलाएगा और यह जो LGBT वाले अंकिल बैठे हैं इनसे भी कहिए कि जब यह अथीष्ट हो चुके हैं तो यह मुसल्मान को भड़काए ना यह LGBT वाले जो चोती वांदे बैठे हैं आपका बहुत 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 शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया अपका बहुत बहुत शुक्रिया समय का बाता बहुत बहुत शुक्रिया ताल टूके देख रहे हैं